हेलो दोस्तों, सभी साथियों को मेरा नमस्कार। आप लोग कैसे हैं? बहुत अच्छे होंगे। तो मैं आज आपको एक नई रेसिपी के बारे में बताने जा रही हूँ, गाजर का हलवा। वैसे तो सभी लोग इसको बनाते हैं, लेकिन मैं कुछ अलग ढंग से बनाऊँगी बिना किसे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले गाजर को धो लेना है और उसका छिलका उतार लेना है। मैं कुछ अलग तरीके से बताऊँगी। यहाँ पर मैं गाजर को टुकड़ों में काट रही हूँ, जैसा कि आप देख रहे हैं। ये देखिए, ये बहुत ही टेस्टी लगता है बनने के बाद। मैं आपको क्या बताऊँ, आप ज़रूर बनाइएगा, ट्राई करिएगा। तो ये सबको मैं काट ली हूँ। अब मैं कढ़ाई में तेल डालकर इसको भून रही हूँ। ये देखिए, पूरे गाजर को मैं इस प्रकार से कढ़ाई में डाल रही हूँ और उसको थोड़ा देर अच्छी तरह से भूनूँगी। मैं आपको इसको भून कर बताऊँगी। इस प्रकार से थोड़ा देर इसको भून लेना अच्छी तरह से। ये देखिए, और ये गाजर जो है बहुत ही अच्छा लगता है बनने के बाद गाजर का हलवा। और जब ये अच्छी तरह से भुना जाएगा तो इसको मैं क्या करूँगी, कुकर में डाल दूँगी। ये देखिए, पूरा मैं अच्छी तरह से इसको अलट पलट के भून रही हूँ। और ये थोड़ी देर भुनने के बाद इसको कुकर में मैं डाल रही हूँ। एक बार इसको आप बना के ज़रूर देखिएगा, ट्राई करके। इसका हलवा जो है गाजर का बहुत ही अच्छा लगता है। और इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी, ज़्यादा मत करिएगा, थोड़ा सा बस। इसको कम से कम सात से आठ सीटी लगाना है। मैं इसको उबलने के लिए गैस पे चढ़ा दी हूँ। और ये ठंडा होने के बाद ढक्कन खोलकर आपको बता रही हूँ। ये देखिए, ये कितना अच्छी तरह से उबल गया है, बहुत ही अच्छा। इसमें पानी बिल्कुल नहीं है, हमको पानी बहुत कम डालना है। और उसको चम्मच की सहायता से अच्छी तरह से उसको चलाना है। और हम कढ़ाई में इसको वापस ट्रांसफ़र कर दिए हैं और इसको अच्छी तरह से कढ़ाई में डालकर फिर से इसको पानी को इसका सुखा देना है। और मैशर से ये देखिए मैश कर रही हूँ, ये पूरा गल चुका है, बस इसको मिला रही हूँ बोलना चाहिए। और इसको चम्मच से अच्छी तरह से चलाते भी जाना है। ध्यान रखिएगा ये जलने ना पाए, इसलिए आंच को मीडियम आंच ही रखिएगा। और इसको अच्छी तरह से भुनते भी जाना है। और इसमें मैं एक स्पेशल चीज़ डाल रही हूँ, दूध पाउडर।
गर्म पानी में मैं दूध पाउडर को मिला रही हूँ और इसमें दूध पाउडर डालने से इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा ही बढ़ जाता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। इस प्रकार से आप एक बार बनाकर खाइएगा और अपना अनुभव मुझसे शेयर ज़रूर करिएगा। और चला कंटिन्यूस चलाते जाना है ताकि ये इसका जो थोड़ा बड़ा पानी बचा होगा वो अच्छी तरह से सूख जाए। और इसमें थोड़ा सा हम दूध भी मिलाएंगे और दूध मिलाने के बाद इसको पुनः फिर से दूध में पकाएंगे। इसमें थोड़ा सा दूध डालेंगे तो इसका टेस्ट और बढ़ जाता है, क्योंकि इसमें दो चीज़ पड़ा हुआ है, दूध पाउडर भी और दूध भी। इससे ये हलवा का जो टेस्ट है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हो जाता है बोलना चाहिए। और इसको लगातार चलाते जाना है और आंच को ध्यान रखिएगा, आंच को बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं करिएगा, मीडियम आंच रखिएगा और लगातार चलाते जाना है जब तक इसका जो दूध है इसमें अच्छी तरह से ये पक ना जाए। इसमें हम अब क्या करेंगे, शक्कर मिलाएंगे अपने मीठे मीठे के अनुसार। मैं इसमें चार से पाँच चम्मच शक्कर डाल रही हूँ, क्योंकि गाजर खुद ही मीठा होता है, इसलिए मैं शक्कर जो है थोड़ा सा ही इसमें मिला रही हूँ, क्योंकि इसमें हम एक चीज़ और मिलाएंगे, मैं आपको बताती हूँ कि वो क्या चीज़ है। तो इसमें हम थोड़ा सा, मेरे पास चार पाँच ठो पेड़े थे खोए के, तो उसको मैं अच्छी तरह से चाकू से काट कर उसमें मैं पुनः मिला रही हूँ। तो इससे इसका टेस्ट, खोआ मिलाने से गाजर का जो टेस्ट है हलवे का बहुत ही अच्छा हो जाता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। और ये अब गाजर पूरी तरह से बनकर रेडी हो गया है और देखिए कितना सुंदर दिख रहा है इसका कलर। अब इसमें हम कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे, जैसे किशमिश है और काज, मैं काजू को कद्दूकस कर दी थी, साथ ही साथ इलायची पाउडर भी इसमें मैं मिला दी हूँ। तो इसका टेस्ट बोलना चाहिए बहुत ही बहुत ही अच्छा हो गया है और बहुत ही सुंदर दिख रहा है ड्राई फ्रूट डालने से। तो ये बनकर तैयार हुआ गाजर का झटपट हलवा। तो आप भी एक बार ट्राई करिएगा। तो ये इस प्रकार से मैंने गाजर का हलवा बनाया। तो ये आपको तरीका कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा और आप भी इसे बनाकर अपने परिवार को ज़रूर खिलाइए।
और अपना अनुभव मुझसे ज़रूर शेयर करिएगा। और आप कहाँ से देख रहे हैं ये भी बताइएगा। ये देखिए गाजर का हलवा सर्वे के लिए तैयार है। तो हम पुनः मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए रेसिपी के साथ, कुछ नए तरीके के साथ। तब तक के लिए आप लोग ने मुझे इतना समय दिया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं इसको और सुंदर से सजा रही हूँ। कुछ काजू बचा के रखी थी और किशमिश। तो देखिए इसकी सुंदरता और बढ़ गई है। अब बिल्कुल खाने का मन कर रहा है। तो आप इसे एंजॉय करिए, टेस्ट करिए और टेस्ट करके ज़रूर बताइए। तो तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू. और ये रहा आपके लिए। फिर हम मिलेंगे नए रेसिपी के साथ। थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद।